आज के क्लास आप लोग के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के क्लास में 10th science के 25 very important short answer type questions बताएंगे। और ये सारे क्वेश्चन जो है class 10th Bihar board Sent Up Exam 2024 और final Board exam 2025 के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है सूक्ष्मदर्शी, सूक्ष्मदर्शी क्या है, इसका एक किरण आरेख खींचे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 है अवक्षेपण, अवक्षेपण अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, 100 उदाहरण समझाएं। और ये वाला क्वेश्चन जो है बिहार बोर्ड एग्जाम 2019 में, Bihar board exam final Bihar board exam 2019 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर 3, पारितंत्र किसे कहते हैं, पारितंत्र किसे कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन है पारितंत्र किसे कहते हैं। ये क्वेश्चन देखने में छोटा लग रहा है लेकिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए चौथा क्वेश्चन है जैविक, जैविक आवर्धन से आप क्या समझते हैं। ये वाला क्वेश्चन जो है Bihar board exam, final Bihar board exam 2019 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, विद्युत, विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं। ये वाला क्वेश्चन जो है बिहार बोर्ड एग्जाम 2019 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, विद्युत धारा, विद्युत धारा क्या है, इसका, इसका समीकरण, इसका समीकरण एवं मात्रक लिखिए, मात्रक लिखिए। ये क्वेश्चन जो है 2015 और 2019 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। बिहार बोर्ड एग्जाम 2015 और 2019 में आया हुआ है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, आधुनिक आवर्त नियम, आधुनिक आवर्त नियम नियम क्या है, आधुनिक आवर्त नियम क्या है। चलिए ये भी क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 8 है उदासीनीकरण, उदासीनीकरण, उदासीनीकरण अभिक्रिया, उदासीनी की, उदासीनीकरण अभिक्रिया, क्या है? दो उदाहरण दें, दो उदाहरण दें। ये वाला अभिक्रिया जो है 2016, 2018 और 2021 Bihar board exam, final Bihar board exam में ये क्वेश्चन जो है आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है Sent-Up Exam 2024 और final Board exam 2025 के लिए। और आप सबको मालूम है कि आप लोग का Sent-Up Exam science का 20 नवंबर को है, ठीक है। उसके लिए ये पच्चीसों, ठीक है, दो अंक वाला क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन सारे क्वेश्चंस का आंसर जो है ना आप लोग को हर हाल में कंप्लीट करके Sent-Up Exam 20 नवंबर को देने जाना है। और साथ ही साथ ये सब क्वेश्चन जो है आपके final Board exam के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इन सारे क्वेश्चन को हर हाल में आप लोग को कंप्लीट कर लेना है। आपके Sent-Up Exam में यहीं से क्वेश्चन आने वाला है और आपके final Board exam में भी यहीं से क्वेश्चन आने वाला है। हो गया ना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। और ये सारे क्वेश्चन जो देख रहे हो ना, ऐसा वैसा क्वेश्चन नहीं है, ये सारे क्वेश्चन को क्वेश्चन बैंक से सेलेक्ट किया गया क्वेश्चन है। और क्वेश्चन बैंक से ऐसा वैसा ताम झाम क्वेश्चन नहीं सेलेक्ट किया गया है, वही क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया है जो आपके Sent-Up Exam 2024, Sent-Up Exam 2024 20 नवंबर को आपका एग्जाम होने वाला है और final Board exam 2025 फरवरी मंथ में होने वाला है। उनके लिए ये सारे पच्चीसों क्वेश्चन जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जितना भी इंपॉर्टेंट बोले कम है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 9, सोना, चांदी और प्लेटिनम के आभूषण, आभूषण बनाए जाते हैं क्यों? ये भी क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये वाला क्वेश्चन जो है फाइनल Bihar Board exam 2015 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10, ओजोन परत, ओजोन परत के क्षय का कारण लिखें। ये क्वेश्चन जो है 2013 फाइनल Bihar Board exam 2013 में आया हुआ है, यानी बिहार बोर्ड एग्जाम में, यानी board exam, Bihar board exam में, यानी बिहार बोर्ड एग्जाम 2013 में आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 है, डायलिसिस का सिद्धांत क्या है? सिद्धांत क्या है? चलिए क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12, वन संरक्षण, वन संरक्षण हेतु कौन से कदम आवश्यक है? आवश्यक है। वन संरक्षण हेतु कौन से कदम आवश्यक है? चलिए ये भी क्वेश्चन जो है बिहार बोर्ड एग्जाम 2013 यानी फाइनल Bihar Board exam 2013 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 13 है, श्वसन, की परिभाषा दें। ये क्वेश्चन बिहार बोर्ड एग्जाम 2021 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 14, उत्सर्जन की परिभाषा दें, उत्सर्जी, उत्सर्जी पदार्थ क्या है? ये भी क्वेश्चन 2020 बिहार बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर 15, चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी होती है और क्यों? क्यों? ये सारे क्वेश्चन जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम बार-बार इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो है ना क्वेश्चन बैंक से सिलेक्ट किया हुआ क्वेश्चन है, और बार-बार इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से सिलेक्ट किया हुआ क्वेश्चन है। और Sent-Up Exam में और आपके Sent-Up Exam में क्वेश्चन भी यहीं से आने वाला है और final Board exam में भी आने वाला है। ठीक है, तो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर जो है हर हाल में, हर हाल में बाबू कंप्लीट कर लेना है तो कंप्लीट कर लेना है। हम बार-बार इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो है बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जितना बोले कम है, इसीलिए बीच-बीच में हम बार-बार बोल रहे हैं इंपॉर्टेंट है बाबू लोग, कर लेना है तो हर हाल में कर लेना है, मजाक में नहीं लेना है, नहीं तो Sent-Up Exam में भी पछताओगे और final Board exam में भी पछताओगे। ठीक है, दोनों एग्जाम के लिए ये सारे क्वेश्चन जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर 16वां देख लीजिए। इंद्रधनुष, इंद्रधनुष क्या है, इसका निर्माण कैसे होता है, सचित्र समझाएं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 17, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की क्या शर्तें हैं? ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18, नवीकरणीय, नवीकरणीय स्रोत क्या है, कोई दो उदाहरण दें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, नवीकरणीय स्रोत क्या है, कोई दो उदाहरण दें। चलिए क्वेश्चन नंबर 19, प्रकाश संश्लेषण क्या है, इसके क्रिया का रासायनिक समीकरण दें। ये क्वेश्चन जो है Bihar board exam, final Bihar board exam 2018 और 2020 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बायोलॉजी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 20 है, आवर्धन, आवर्धन किसे कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 20 है, आवर्धन किसे कहते हैं, वर्णन करें। ये क्वेश्चन जो है फाइनल बिहार बोर्ड एग्जाम 2017 में आया हुआ है, यानी बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 21 है, दृष्टि दोष, दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार के होते हैं? ये क्वेश्चन जो है 2011 2015, 2000 आपका 16, 2021 और 2022 फाइनल Bihar Board exam में ये क्वेश्चन आया हुआ है। बाप रे बाप, 2011 में भी, 2015, 2016, 2021, 2022, काफी ज्यादा, बहुत ही ज्यादा जबरदस्त, यानी बहुत ही ज्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22, मिश्र धातु, नाम सुने हो ना, मिश्र धातु क्या होते हैं, केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन जो है 2019-2021 Bihar board final Bihar board exam में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23, सहजाति श्रेणी क्या है, उदाहरण दे। ये भी क्वेश्चन 2016 बिहार बोर्ड यानी 2016 फाइनल Bihar Board exam में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है ना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बार बार बोलने का मतलब है कि रियल में ये सारे क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आप लोग को क्वेश्चन देखने से समझ में आ रहा होगा कि न सर जो बार बार जो बोल रहे हैं, सर जो बार बार बोल रहे हैं इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ऐसा लगता होगा सर सही ही बोल रहे हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन देखने से पता चलता है कि ये नहीं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन देखने से आप लोग को लग रहा होगा, पता चल रहा होगा कि सर जो भी क्वेश्चन बतला रहे हैं सारे क्वेश्चन काफी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए बार बार हम एक ही बात को रिपीट कर रहे हैं, दोहरा रहे हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हकीकत रियल में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे भी आज की क्लास में आप लोग को ओल झोल क्वेश्चन नहीं बतला रहे हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चन बतला रहे हैं। आपको कब पता चलेगा कि ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है? जब आप Sent-Up Exam देने जाओगे, जब final Board exam देने जाओगे, तब आपको पता चलेगा, वहां पे क्वेश्चन देखोगे तब आपको पता चलेगा, तब आपको एहसास होगा कि नहीं सर जो बोल रहे थे सही में बोल रहे थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 देख लीजिए, धोबिया सोडा और बेकिंग और बेकिंग सोडा, धोबिया सोडा और बेकिंग सोडा में अंतर स्पष्ट करें। ये भी क्वेश्चन जो है फाइनल Bihar Board exam 2019 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25, यशद लेपन किसे कहते हैं? ये क्वेश्चन Bihar Board exam यानी फाइनल Bihar Board exam 2017 में आया हुआ है। आज के क्लास में 25 ही very short answer type question बतलाना था, लेकिन 5 और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन बतला देते हैं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन पांचों क्वेश्चंस का भी आंसर आप लोग को कर लेना है कंप्लीट, ठीक है। चलिए, क्योंकि ये पांचों क्वेश्चन जो है ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26, लघु पतन से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन Bihar Board exam 2014 और 2016 में आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या है? ये क्वेश्चन 2012 Bihar Board exam में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 28, नेत्र की समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं? ये question Bihar board exam final exam में 2019 में आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर 29, प्रत्यावर्ती, प्रत्यावर्ती और दिष्ट प्रत्यावर्ती और दिष्ट धारा में अंतर स्पष्ट करें। ये भी क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जो है बिहार बोर्ड एग्जाम 2017, 2020 और 2022 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23, सजीव के मुख्य चार लक्षण लिखें। ये क्वेश्चन जो है 2017 और 2021 बिहार बोर्ड यानी फाइनल बिहार बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। सारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस का आंसर जो है कंप्लीट कर लेना है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस का आंसर आप लोग को कर लेना है कंप्लीट, क्योंकि बार बार हम बोल चुके हैं क्यों कर लेना है, क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बार बार बोलेंगे तो आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है बाबू ये सब क्वेश्चन जो है हर हाल में आप लोग को कंप्लीट कर लेना है और पूरी ईमानदारी के साथ कंप्लीट कर लेना है, एक भी क्वेश्चन का आंसर नहीं छोड़ना है। ये सारे क्वेश्चन जो देख रहे हो दो अंक वाला क्वेश्चन है, लघु उत्तरीय प्रश्न है।